और आज की दिन अमेरिका में सोशिलिस्ट पार्टी के आहवान पर ये दिवस सबसे पहले 28 परवरी 1909 को मनाया गया था आज महिला दिवस है तो खुद पीयम मोदी इस बात को जाहिर कर रहे हैं देश को नागरिक सशक्त बनाते हैं लेकिन उस नागरिक को असल में जो सशक्त बनाती है वो मा है जहां अंदकार होता है वहां रोश्टी भी होती है जहां मुसीबत होती है वहां सभलता भी होती है और जहां महिलाएं होती है वहां हमेशा उम्मीद की किड़ने होती है जो हैं सशक्त करेंगे दी नागरीक मघर को ससक्त बनाता है उसको सामर्धवान बनाता है उसको अकर चरितवान बनाता है तो मा बनाती है उससे बड़ा राज्कानिरmahar और कोई नहीं कर सकता जो सदियों से माताय वहने करती आई है आगा की सरिता और जैबून निशा प्रणानमंत्री की ये बातें सही सावित करती है रिख्षे के पहिये के साथ अपनी जिन्दगी की गाड़ी को आगे बढ़ा रही सरिता और जैबून निशा की कहानी पुरुष प्रधान वाली सूच के इस समाज को आयना दिखाती है पहली कहानी सरिता शर्मा की है जिनका पती वैंचालक है बेटी की दिल में छेद है और आर्थिक तंगी बेटी का इलाज कराने नहीं देती पस फिर क्या घर की मर्यादा को लांते हुए सरिता बाहर निकली और मयूरी रिक्षा खरीद का उसने चलाना शुरू कर दिया हाला कि सुनिता को इस बीच कई दिक्कतों का सामना करना पड़ा लेकिन फिर भी सुनिता के होसले नहीं टकमगाए और वो धटी रही इसका बेटा मरने के बाद उसकी तीन बच्चों की जिम्यदारी जैबून निशा परा गई भूगे मरने की इस्तिती में जैबून घट से बहा निकली और अपने मासूम पोते उत्यों के लिए मेहनत कर रिक्षा चलाने लगी सरीता और जैबून निशा की कहानी मिसाल इस समाज के लिए जहां महिलाओं को सिर्फ चूला चौका और घर समालने वाली की रूप में देखा जाता है समाचार प्लस इन महिलाओं की जज़वे को सलाम करता है अजर सिर्फ चूहां के साथ दूर रिपो समाचार प्लस